Hello hello and welcome everyone, welcome to the channel. तो कैसे हो बच्चों? तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं आपकी class 4 की english. बहुत ही मस्त चिल मार के हम लोग पढ़ते हैं इस चैनल पे। तो अगर आप फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो आपका वेरी वेरी welcome है जी। और आज हम पढ़ने वाले हैं unit 1, जिसके अंदर क्या क्या है, एक poem है और एक स्टोरी है। इस वीडियो में हम कवर करेंगे ये poem. बहुत ब्यूटीफुली हम इस poem को पढ़ेंगे, समझेंगे और एकदम चिल मार के समझ जाएंगे, ठीक है। तो बिना किसी टेंशन के, बिना किसी नौटंकी के स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो, ठीक है जी। शुरू करी जाए तो चलो। तो पहली आपकी जो poem है उसका क्या नाम है? उसका नाम है wake up. Wake up मतलब बच्चों क्या होता है? बोलो बोलो। wake up मतलब होता है, जोर से बोलो। देखो मेरे साथ पढ़ोगे ना एकदम फुल एनर्जी होनी चाहिए, एनर्जी से पढ़ोगे ना बड़ा मजा आता है पढ़ने में। देखो आज आप ना पढ़ के ट्राई करो एक बार मेरी तरह। आज का हमारा poem है wake up. wake up मतलब उठो भाई, जागो, क्या कर रहे हो, उठो उठो उठो, वो वाला। तो poem पढ़ते हैं पहले, साथ में आप मेरे पढ़ना, ठीक है। Wake up wake up, it's a lovely day, oh please get up and come and play. The birds are singing in the trees and you can hear the buzzing bees. कितना मजा आया ना पढ़ने में, आपने पढ़ा था ना साथ में। चलो अब मैं आपको समझाता भी जाता हूँ साथ के साथ। wake up wake up, उठो उठो, it's a lovely day, देखो कितना सुंदर दिन है आज। ओ प्लीज गेट अप, अरे उठ भी जाओ यार। एंड कम एंड प्ले, और बाहर आओ और खेलो। The birds are singing in the trees, जो बर्ड्स हैं वो क्या कर रही हैं? वो गा रही हैं ट्रीज में, और तुम क्या कर रहे हो? सो रहे हो पड़े पड़े, हद है। थोड़ा जूम करते हैं, आपको बहुत अच्छे से दिखे। ओके, अब तो दिख रहा है ना अच्छे से। चलो, and you can hear the buzzing bees, और उसके साथ साथ तुम क्या सुन सकते हो? जो बीज हैं वो बज कर रही हैं, यानी कि बीज पूरे में घूम रही हैं, चिड़िया चहक रही हैं, और तुम पड़े पड़े सो रहे हो। हद हो गई जी, है ना। तो चलो आप पढ़ते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ पे। देखें देखें, ओहो यहाँ पे तो मस्त बहुत सारे खेलते कूदते हमको एनिमल्स दिख रहे हैं, डक्स दिख रही हैं, हॉर्सेस भी दिख, ओ भाई सूरज तो क्या लग रहा है तगड़ा सा। चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक है जी। आगे देखो, wake up wake up, it's a lovely day, oh please get up and come and play, it's much too late to lie in bed, so hurry up you sleepy head. आगे बढ़ते हैं, wash and dress and come on out, everyone is up and about, the cow, the horses, the ducks and the sheep, the tiniest chicken, cheep cheep cheep, wake up. बस लो जी, poem ही खत्म हो गई। अब मैं आपको समझा देता हूँ, इतनी सी poem थी, बहुत अच्छी थी ना, बट मज़ा आया पढ़ के। आपने रीड करी होगी देखो तो मज़ा आया होगा, वरना तो नहीं आएगा जी। पीछे करके ना रीड करो मेरे साथ। देखो, Wake up wake up. अब इसका मतलब तो तुम बताओगे मुझे, क्या था wake up का मतलब? wake up मतलब भैया अब तो हमें याद हो गया भैया, wake up का मतलब होता है उठ जाओ। Very good. तो आगे बताओ, it's a lovely day, मतलब आज तो कितना अच्छा दिन है। ओह प्लीज़ गेट अप, यानी कि अरे भैया उठ भी जाओ, प्लीज़ बोल रहा है। एंड कम एंड प्ले, और बाहर आके खेलो। It's much too late to lie in bed, यानी कि ये बहुत देर हो चुकी है, ये कोई टाइम है इतनी देर तक बेड पे पड़े रहने का, है ना। ऐसे वो बोल रही है, जो भी नरेटर है, जो कहानी सुना रहा है, है ना, जो poem सुना रहा है, कह रहा है ये तो बहुत देर हो गई है बेड पे पड़े रहने के लिए। So hurry up you sleepy head, जल्दी उठो तुम सोवक्कड़ कहीं के। स्लीपी हेड मतलब जो सोता रहता है हर समय, जिसको बहुत नींद आती है। कहीं तुम भी स्लीपी हेड तो नहीं हो? मैं तो हूँ यार, देखो मैं जल्दी उठाता हूँ मम्मी, तो मैं अभी भी ऐसी मम्मी बस 5 मिनट और, बस 5 मिनट और कहता हूँ। तुम भी कहते होंगे ना पक्का, मुझे पता है यार। देखो वॉश एंड ड्रेस, यानी कि जाओ नहाओ धो कपड़े पहनो, एंड कम ऑन आउट, और बाहर आ जाओ। Everyone is up and about, क्योंकि सब लोग उठ चुके हैं और तैयार हैं। The cow, the horses, the duck, cow पता है ना आपको, horse, duck and the sheep, ये सब तैयार हो गए हैं। The tiniest chicken, जो सबसे छोटा सा चिकन था ना, वो भी चीप चीप चीप, मतलब वो भी ऐसे खेल रहा है चिल्ला चिल्ला के। wake up, उठो। तो बस, कैसी लगी आपको ये poem? अच्छी थी ना? ये देखो मुझे तो बहुत अच्छी लगी, आप भी बताना आपको कैसी लगी कमेंट करके, और अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, ठीक है जी। अब आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो रहेगी इसकी स्टोरी के ऊपर, जो अलार्म वाली बड़ी अच्छी स्टोरी है, तो नेक्स्ट वीडियो प्ले कर दो फटाफट और आप भी वहीं मिल जाओ मुझको। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and मौज मस्ती करते रहिए।